Good morning students, welcome back to my channel Study with Abhimaan. So आज मैं आप लोगों के लिए UP Polytechnic Entrance Exam 2022 के लिए साइंस में फिजिक्स का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर लेकर आया हूँ। सो चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है विद्युत धारा के अनुप्रयोग, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं Application Of Electric Current, और ये आपके इस चैप्टर का पार्ट वन है। सो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता दूं कि ये जो आपका चैप्टर है विद्युत धारा के अनुप्रयोग, ये चैप्टर आपके एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैप्टर है और इस चैप्टर से आपके एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चंस जरूर पूछे जाते हैं और ख़ासकर आपके एंट्रेंस एग्जाम में इस चैप्टर से न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इस चैप्टर के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट थ्योरी पार्ट्स को यहाँ पे डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ और जो इस चैप्टर के थ्योरी पार्ट के बीच में से क्वेश्चंस बनेंगे वो भी मैं आपको यहाँ पे सॉल्व करवाऊंगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इस चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक क्या दिया है। सो, इस चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक आप लोगों को आपकी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है विद्युत ऊर्जा, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो चलिए देखते हैं आखिर विद्युत ऊर्जा होती क्या है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाहित होने के कारण जो ऊर्जा व्यय होती है उसे विद्युत ऊर्जा कहते हैं। विद्युत ऊर्जा को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रिकल एनर्जी बोलते हैं। अब आप लोगों से यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा आप लोगों से? मैं क्वेश्चन बोल रहा हूँ, इसको नोट कर लीजिएगा। आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाहित होने के कारण जो ऊर्जा व्यय होती है उस ऊर्जा को हम क्या कहते हैं या फिर वो ऊर्जा क्या कहलाती है। आपको चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे जिसमें आपको विद्युत ऊर्जा भी लिखा हुआ मिलेगा। तो आप आंसर क्या करेंगे? आंसर आप देंगे विद्युत ऊर्जा कहते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। देखिए ये क्वेश्चन आपका थ्योरी पार्ट के बीच में से बना हुआ है और ऐसे ही क्वेश्चंस आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए मैक्सिमम स्टूडेंट क्या करते हैं, वो केवल क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, थ्योरी पार्ट को अच्छे से नहीं पढ़ते हैं। तो थ्योरी पार्ट को आप लोग एक बार अच्छे से जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि थ्योरी पार्ट के बीच में से जो आपके क्वेश्चंस बनते हैं वो आपके एग्जाम में अधिकतर पूछे जाते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन एक बार मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, आपसे पूछ लिया जाएगा कि किसी चालक में विद्युत आवेश के प्रवाहित होने के कारण जो ऊर्जा व्यय होती है उसे हम क्या कहते हैं या फिर वो ऊर्जा क्या कहलाती है? तो आप आंसर में क्या बोलेंगे? विद्युत ऊर्जा कहलाती है, जिसे हम इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी। तो क्वेश्चन को नोट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखते हैं आगे क्या लिखा है। आगे यहाँ पे लिखा है कि माना किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर V volt है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यहां से आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि विभवांतर का मात्रक क्या होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि विभवांतर का मात्रक क्या होता है तो आप बोलेंगे वोल्ट होता है। क्या होता है? वोल्ट होता है। ध्यान रखिएगा, विभवांतर का मात्रक जो आपका होता है वो वोल्ट होता है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि माना किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर V volt है, तब यदि चालक में टी सेकंड के लिए क्यू कूलोम आवेश प्रवाहित किया जाए। अब मैं आपसे पूछूं कि आवेश का मात्रक क्या होता है? आवेश का मात्रक जो होता है वो होता है कूलोम। ये भी आपको ध्यान रखना है। ये छोटे-छोटे क्वेश्चंस भी आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। तो आवेश का मात्रक क्या होता है? कूलोम होता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि टी सेकंड के लिए क्यू कूलोम आवेश प्रवाहित किया जाए, तब किया गया कार्य अथवा व्यय ऊर्जा क्या हो जाएगी? W is equal to V into Q आपका हो जाएगा, ठीक है। W से हमारा मतलब क्या हो जाएगा? किया गया कार्य अथवा व्यय ऊर्जा। चाहे आप किया गया कार्य बोलिए, चाहे आप व्यय ऊर्जा बोलिए, बात एक ही होगी। तो यहाँ पे इसको W से रिप्रेजेंट किया गया है। तो W is equal to V into Q लिखा है। V से हमारा मतलब किससे हो जाएगा? पोटेंशियल डिफरेंस से हो जाएगा, यानी विभवांतर से हो जाएगा। विभवांतर को हम इंग्लिश में पोटेंशियल डिफरेंस बोलते हैं। और Q से हमारा मतलब किससे हो जाएगा? आवेश से हो जाएगा। आवेश को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? चार्ज बोलते हैं। और आवेश को हम Q से रिप्रेजेंट करते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये फॉर्मूला आप ध्यान रखिएगा। आप इसको बोल सकते हैं किया गया कार्य अथवा व्यय ऊर्जा बराबर आपका होता है विभवांतर गुणे आवेश, या फिर W is equal to V into Q होता है। ये फॉर्मूला आप लोग लर्न कर लीजिएगा, इसका यूज करेंगे हम न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते समय। जब न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करेंगे वहां पे आपको इस टाइप के कई क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जहां पे हम इस फॉर्मूले का यूज करेंगे। और ये फॉर्मूला आप लोगों ने क्लास नाइन्थ या टेंथ में जरूर पढ़ा होगा। अब चलिए इसके बाद देखते हैं आगे।
तो देखिए यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि W is equal to V into Q होता है। अब देखिए आगे इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एक फॉर्मूला और देखने को मिलेगा। कैसे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ना, तो आगे सॉल्व करेंगे, ऊपर मैं आपको समझा दे रहा हूँ। तो W is equal to, ये तो आपका ऐसे ही रहेगा, फिर इसके बाद देखिए V लिखा हुआ है, V भी आपका ऐसे ही रहेगा, फिर इसके बाद इनटू, फिर यहाँ पे Q लिखा हुआ था, तो आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, Q is equal to आपका एक फॉर्मूला होता है I into T। तो आप इसको Q से हमारा मतलब क्या हो जाएगा, Q से हमारा मतलब हो जाएगा आवेश से। तो आवेश बराबर आपका एक फॉर्मूला होता है विद्युत धारा गुणे समय। I से हमारा मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, विद्युत धारा से यानी इलेक्ट्रिक करंट से, और T से मतलब हमारा हो जाएगा टाइम यानी समय से। तो Q is equal to आपका एक फॉर्मूला होता है I into T। तो इसी Q का मान हम यहाँ पे रख देंगे तो क्या हो जाएगा I into T। ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा भी हुआ है ये आपका। तो यहाँ पे अगले स्टेप में क्या हो जाएगा, W is equal to V into I into T। तो ऐसे आपका ये फॉर्मूला आया हुआ है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। तो I hope आपको ये स्टेप समझ में आ गया होगा कि W is equal to V into I into T कहाँ से आया। यहाँ पे देखिए V से हमारा मतलब हो जाएगा विभवांतर से, I से मतलब हो जाएगा विद्युत धारा से, T से मतलब हमारा हो जाएगा समय से। यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब इसके बाद आगे इसको सॉल्व करेंगे। देखिए एक फॉर्मूला हमें आगे और मिला हुआ है, अब ये कैसे आया इसको हम समझेंगे। देखिए इससे पहले यहाँ पे आपका क्या आया हुआ था, W is equal to हमें मिला था V into I into T, ये हमें यहाँ पे मिला हुआ था। अब आप लोगों ने एक फॉर्मूला और पढ़ा होगा, V is equal to एक फॉर्मूला होता है I into R। अगर नहीं पढ़ा है तो आज पढ़ लीजिए। तो V से मतलब हमारा क्या होता है, V से मतलब यानी पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभवांतर, और I से मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट हो जाएगा, R से मतलब हमारा हो जाएगा रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध। आप इसको हिंदी में बोलेंगे तो क्या हो जाएगा, विभवांतर बराबर विद्युत धारा और गुणे में आपका प्रतिरोध हो जाएगा। R से मतलब हमारा किससे हो जाएगा, रेजिस्टेंस से यानी प्रतिरोध से। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं कि प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है, प्रतिरोध का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, तो आप आंसर क्या देंगे, ओम होता है। इसको भी याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन तो आपके एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। तो प्रतिरोध का जो मात्रक होता है ओम होता है, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम कहाँ पे थे, हमारा फॉर्मूला क्या आया था, V is equal to यहाँ पे I R आया हुआ था। ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो देखिए W is equal to V into I into T मिला हुआ था। अब इस V की जगह हम क्या रख सकते हैं, V की जगह हम रख देंगे I into R. तो V की जगह हम क्या रख देंगे यहाँ पे, I into R हो जाएगा, ये हो गया। फिर इसके बाद यहाँ पे एक I तो आपका पहले से ही था और इंटू में T आपका है, ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। देखिए ये सब आपका मल्टीप्लाई में है, यहाँ भी I है, यहाँ भी I है, इसकी हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करवा देंगे। तो देखिए W is equal to हमें यहाँ पे क्या मिला, I into R into I into T। देखिए I और I की मल्टीप्लाई करवाएंगे तो आगे W is equal to I हमारा यहाँ पे स्क्वायर में हो जाएगा और R है और T तो आपका रहेगा ही। तो W is equal to I square R T, ये फॉर्मूला हमें एक और मिल गया, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो ऐसे ये आपका आया हुआ है। I hope आपका ये स्टेप यहाँ पे क्लियर हो गया होगा, काफ़ी डिटेल में मैंने आपको समझाया है। और देखिए V is equal to I into R होता है, ये भी फॉर्मूला ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा भी हुआ है, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया। अब इसकी हेल्प से हमें एक और फॉर्मूला मिलेगा, एक और रिलेशन मिलेगा, जो कि ये नीचे आपका दिया हुआ है, ठीक है। तो ये कैसे आएगा इसको हम समझेंगे। देखिए हमें यहाँ तक मिला हुआ था अभी W is equal to I square और आर टी, यहाँ तक मिला हुआ था। अब देखिए एक फॉर्मूला मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए I is equal to आपका एक और फॉर्मूला होता है V upon में R। I से मतलब हमारा क्या हो जाएगा, विद्युत धारा से, V से मतलब विभवांतर, R से मतलब हमारा हो जाएगा प्रतिरोध से। तो आप क्या बोलेंगे, विद्युत धारा बराबर आपका होता है विभवांतर और बटे में प्रतिरोध। इंग्लिश में बोलेंगे तो electric current is equal to आपका यहाँ पे हो जाएगा पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन में रेजिस्टेंस, ये आपका हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे आई स्क्वायर लिखा है, तो यहाँ पे हम वैल्यू को रख, यहाँ पे क्या करेंगे, वैल्यू को हम यहाँ पे पुट कर देंगे। तो देखिए आई स्क्वायर है तो I is equal to V upon R, तो V upon R हम यहाँ पे रखेंगे, V upon R। अब क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है तो ये पूरे में क्या लग जाएगा, आपका स्क्वायर लग जाएगा, ध्यान रखिएगा। फिर इसके बाद इनटू में आर है और इनटू में टी है, तो यहाँ पे इसको ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आ गया, W is equal to V upon R, यहाँ पे square into R into T यहाँ पे हो गया। अब देखिए V upon R ये पूरे पे स्क्वायर लगा है, तो अगले स्टेप में क्या करूंगा, W is equal to मैं स्क्वायर अलग अलग कर लूंगा, V पे स्क्वायर लगा दूंगा और अपॉन में आर पे स्क्वायर लगा दूंगा, क्योंकि दोनों पे लगा हुआ है, पूरे पे है, तो मैं अलग अलग करके ऐसे लिख सकता हूं। और इनटू में आर है और इनटू में टी है, तो ये तो आपका रहेगा ही। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही ध्यान से समझिएगा, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए आर, आर यहाँ पे देखिए स्क्वायर में है, यानी पावर टू लगी हुई है, तो एक पावर यहाँ से कैंसिल करेंगे और एक आर आपका कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि आर स्क्वायर का मतलब क्या होता है, आर इंटू are होता है ना, तो जब एक कैंसिल करेंगे एक आर यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ इसका मतलब आप समझ गए होंगे। अब नीचे देखिए अब क्या बचेगा अगले स्टेप में, तो W is equal to ऊपर बचा हुआ है बी स्क्वायर, ये आर तो कैंसिल ही हो गया, इंटू में टी आपका है, और नीचे देखिए आपका पहले क्या था, आर स्क्वायर था, एक पावर हमने कैंसिल कर दी और एक आर कैंसिल हो गया, तो आर की पावर वन, तो आर की पावर वन तो हम लिखेंगे नहीं, तो इसको हम क्या लिखेंगे, आर ही लिखेंगे। तो अपॉन में आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे, अपॉन में आपका यहाँ पे आ जाएगा आर, ठीक है। तो क्या मिला हमें, W is equal to V square into T और अपॉन में आर। तो ये आपका फॉर्मूला मिला हुआ है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो ऐसे हमें यहाँ पे सॉल्व करना था, ठीक है। तो ये सभी स्टेप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक एक पॉइंट मैंने आपको डिटेल में समझाया है। अगर आपको कोई पॉइंट नहीं समझ में आया हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो इन सभी रिलेशंस को आप लोग आज ही पढ़ लीजिएगा और लर्न कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, इनका यूज हम करेंगे न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करते समय। अब देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या दिया है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा दिया है विद्युत ऊर्जा तथा किलोवाट घंटा में संबंध, जिसे हम इंग्लिश में बोलेंगे relation between electrical energy and kilowatt hour. तो चलिए देखते हैं विद्युत ऊर्जा तथा किलोवाट घंटा में संबंध होता क्या है। तो देखिए यहाँ पे लिखा क्या है, यहाँ पे लिखा है यदि किसी परिपथ में V volt के विभवांतर पर आई एम्पियर की धारा टी समय तक प्रवाहित हो, तब परिपथ में व्यय हुई ऊर्जा W is equal to आपका एक फॉर्मूला होता है विद्युत शक्ति गुणे समय। विद्युत शक्ति को हम P से रिप्रेजेंट करते हैं और देखिए इनटू लगा है तो इनटू लगा देंगे समय को T से, और यहाँ पे W is equal to आपका रहेगा ही, ठीक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो W is equal to आपका क्या हो जाएगा, P into T हो जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो ये फॉर्मूला आप लोगों को ध्यान रखना है। तो W is equal to आपका क्या होता है, विद्युत शक्ति गुणे समय, यानी W is equal to आपका हो जाएगा P into T। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। देखिए विद्युत शक्ति को आप लोग विद्युत सामर्थ्य भी बोल सकते हैं, चाहे विद्युत सामर्थ्य बोलिए चाहे विद्युत शक्ति बोलिए, बात एक ही होगी, ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैसे पूछा जाएगा, आपसे पूछ दिया जाएगा कि यदि किसी परिपथ में V volt के विभवांतर पर आई एम्पियर की धारा टी समय तक प्रवाहित हो, तब परिपथ में व्यय हुई ऊर्जा क्या होगी, और आपको चार ऑप्शंस दे दिए जाएंगे जिसमें आपको W is equal to P into T भी लिखा हुआ मिलेगा। तो आप ध्यान रखिएगा W is equal to P into T आपका हो जाएगा। ठीक है, W से हमारा मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो व्यय हुई ऊर्जा है यही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, व्यय हुई, व्यय हुई ऊर्जा W is equal to आपका क्या हो जाएगा, विद्युत शक्ति गुणे समय, यानी W is equal to P into T हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना, ये फॉर्मूला भी आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अब देखिए इसको आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया होगा। जब आगे सॉल्व करेंगे W is equal to, तो देखिए आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, P is equal to आपका एक फॉर्मूला होता है V into I, ये आपने फॉर्मूला जरूर पढ़ा होगा। P is equal to आपका एक फॉर्मूला होता है V into I। V से हमारा मतलब हो जाएगा विभवांतर से, I से हमारा मतलब हो जाएगा विद्युत धारा से, यानी V से मतलब पोटेंशियल डिफरेंस यानी विभवांतर, और I से मतलब इलेक्ट्रिक करंट यानी विद्युत धारा। तो P is equal to V into I होता है। P से हमारा मतलब क्या है यहाँ पे, विद्युत शक्ति से है यानी इलेक्ट्रिक पावर से है, ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए यहाँ पे आपका P दिखा, P लिख, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, P यहाँ पे लिखा है, तो P की जगह हम क्या लिख सकते हैं, V into I लिख सकते हैं, ये लिख दिया। और T तो यहाँ पे पहले ही से, से ही आपका दिया हुआ था, तो W is equal to V into I into T आपका हो जाएगा। और ये किस में है, वॉट घंटा में है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि हम यहाँ पे जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे विद्युत ऊर्जा तथा किलोवाट घंटा में संबंध को पढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे W is equal to V into I into T, ये आपका किस में है, वॉट घंटा में है। अब क्या करेंगे अगले स्टेप में, इसको सॉल्व करेंगे आगे, तो W is equal to V into I into T करेंगे। और देखिए ये वॉट घंटा जो है इसको हम किलोवाट घंटा में चेंज करेंगे। तो जब किलोवाट घंटा में चेंज करेंगे तो कुछ नहीं करना, एक हजार से हम नीचे क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, और जो ये वॉट घंटा है ये आपका किलोवाट घंटा में चेंज हो जाएगा। किसमें, किलोवाट घंटा में आपका ये चेंज हो जाएगा। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। पहले ये आपका वॉट घंटा में दिया हुआ था, जो आपका W is equal to V into I into T मिला, ये वॉट घंटा में था। अगले स्टेप में क्या किया, W is equal to V into I into T लिखा और अपॉन में वन थाउजेंड से डिवाइड किया। क्यों किया, क्योंकि वॉट घंटा को हमें किलो वॉट घंटा में चेंज करना था। तो W is equal to V into I into T अपॉन में वन थाउजेंड, ये आपका किलोवाट घंटा में हो गया। ये भी रिलेशन आपको ध्यान रखना है। तो आपने इस टॉपिक को भी यहाँ पे पढ़ लिया जो आपका टॉपिक था विद्युत ऊर्जा तथा किलोवाट घंटा में संबंध। I hope आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक से दो बार पढ़ेंगे अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। केवल और केवल आपको यहाँ पे इन रिलेशंस पे ध्यान देना है, ठीक है। अब चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या दिया है। नेक्स्ट टॉपिक जो कि आज का हमारा यहाँ पे लास्ट टॉपिक होने वाला है, यहाँ पे क्या लिखा है, विद्युत ऊर्जा की माप, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मेजरमेंट ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे लिखा है कि वह ऊर्जा जो एक वॉट की सामर्थ्य वाले परिपथ में एक घंटे में व्यय होती है, एक वॉट घंटा कहलाती है। ये आपको ध्यान रखना, ये आपसे क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है कि वह ऊर्जा जो एक वॉट की सामर्थ्य वाले परिपथ में एक घंटे में व्यय होती है वो क्या कहलाती है, एक वॉट घंटा कहलाती है। ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट तो आपका ये लिखा हुआ है कि एक वॉट घंटा बराबर क्या होता है, तीन हजार छह सौ जूल होता है। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, आपसे पूछ दिया जाएगा कि एक वॉट घंटा बराबर होता है, क्या पूछा जाएगा, एक वॉट घंटा बराबर होता है, और चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे जिसमें आपको तीन हजार छह सौ जूल लिखा हुआ भी मिलेगा। तो आपको ध्यान रखना है कि एक वॉट घंटा बराबर होता है तीन हजार छह सौ जूल। इसको नोट कर लीजिएगा। देखिए आपकी बुक में जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस होते हैं वहां पे आपको ये सब क्वेश्चंस नहीं देखने को, देखने को मिलेंगे। ये मैं आपको थ्योरी पार्ट के बीच में से क्वेश्चंस बता रहा हूं, इनको नोट कर लीजिएगा और याद कर लीजिएगा, और यही क्वेश्चंस आप लोगों से अधिकतर पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे देखते हैं क्या लिखा है। यहाँ पे लिखा है कि एक किलोवाट विद्युत सामर्थ्य वाले परिपथ में एक घंटे में जितनी विद्युत ऊर्जा व्यय होती है वह एक यूनिट अथवा एक किलोवाट घंटा कहलाती है। अब देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, एक किलोवाट विद्युत सामर्थ्य वाले परिपथ में, और ऊपर जो हमने पढ़ा था वो वॉट में पढ़ा था, एक वॉट की बात हो रही थी। अब नीचे यहाँ पे एक किलोवाट की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा वॉट और किलोवाट में डिफरेंस होता है, अंतर होता है, ध्यान रखिएगा। तो एक किलोवाट विद्युत सामर्थ्य वाले परिपथ में एक घंटे में जितनी विद्युत ऊर्जा व्यय होती है वह एक यूनिट अथवा एक किलोवाट घंटा कहलाती है। ये आपको ध्यान रखना, ये आपसे क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक रिलेशन लिखा हुआ है जो कि आपके एंट्रेंस एग्जाम में दो से तीन बार पूछा जा चुका है। यहाँ पे लिखा है एक किलोवाट घंटा बराबर एक हजार वॉट गुणे एक घंटा बराबर three point six into ten raise to the power six joule. तो आपको ध्यान रखना है कि एक किलोवाट घंटा बराबर आपका होता है three point six into ten raise to the power six joule. आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाएगा कि एक किलोवाट घंटा बराबर होता है, चार ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे जिसमें आपको three point six into ten raise to the power six joule भी लिखा हुआ मिलेगा, तो आपको इसी पे टिक करना होगा। ध्यान रखिएगा, ये क्वेश्चन दो से तीन बार पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में। अब ये कैसे आता है ये मैं आपको डिटेल में समझा देता हूं। जो एक किलोवाट घंटा बराबर three point six into ten raise to the power six joule आया है, आखिर ये आता कैसे है इसको समझिए। तो मैं ऊपर लिख देता हूं एक किलोवाट घंटा, एक किलोवाट और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ घंटा। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे बहुत ही ध्यान से समझिएगा। तो एक किलोवाट घंटा मैं इसको लिखना चाहूँ तो क्या लिख सकता हूँ, अलग अलग करके लिखूंगा। एक किलोवाट, ठीक है, एक किलोवाट इंटू में एक घंटा, यहां तक आपको समझ में आ गया होगा। तो देखिए एक किलोवाट बराबर आपका होता है एक हजार वॉट, ये आपको ध्यान रखना है। एक किलोवाट बराबर आपका क्या होता है, एक किलोवाट बराबर आपका होता है एक हजार वॉट। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि एक किलोवाट बराबर होता है, तो एक किलोवाट बराबर होता है एक हजार वॉट, यानी एक किलोवाट की जगह मैं क्या लिख दूंगा अब यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे लिख दूंगा एक हजार वॉट। क्या लिख दूंगा, एक हजार वॉट लिख दिया। गुणे में एक घंटा दिया है, इसको हम क्या करेंगे, सेकंड में चेंज करेंगे। तो एक घंटे में आपके कितने सेकंड होते हैं, तीन हजार छह सौ सेकंड, यानी छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। देखिए एक घंटे में आपके मिनट कितने होते हैं, साठ मिनट होते हैं, और एक मिनट में कितने सेकंड, साठ सेकंड होते हैं। जब सब आप इसको सॉल्व करेंगे, इसको जब सेकंड में चेंज करेंगे तो एक घंटे में आपको तीन हजार छः सौ सेकंड मिलेंगे। तो एक घंटे को हम क्या करेंगे, इसको हम सेकंड में चेंज करेंगे, तो मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, तीन हजार छः सौ सेकंड। यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए एक हज़ार वॉट लिखा हुआ है, तो मैं आपको एक रिलेशन बताने जा रहा हूँ। एक वॉट बराबर क्या होता है, एक वॉट बराबर एक जूल, ठीक है, एक जूल पर सेकेंड होता है। ये ध्यान रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है कि एक वॉट बराबर होता है, चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे और ये भी ऑप्शन आपको लिखे, लिखा हुआ मिलेगा एक जूल पर सेकेंड वाला। तो एक वॉट बराबर एक जूल पर सेकेंड होता है, तो एक हजार वॉट बराबर क्या हो जाएगा, एक हजार जूल और पर सेकेंड ऐसे लिख देंगे। जब एक वॉट बराबर एक जूल पर सेकेंड तो एक हजार वॉट बराबर एक हजार जूल पर सेकेंड हो जाएगा इस रिलेशन के अकॉर्डिंग। तो चलिए मैं ऊपर यहाँ पे फिर से लिख देता हूँ। तो एक हजार वॉट की जगह अब हम क्या लिख देंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे एक हजार जूल पर सेकेंड, ये आपका हो जाएगा। और इनटू में आपका छत्तीस सौ यानी तीन हजार छह सौ सेकेंड, ये तो आपका रहेगा ही। अब देखिए यहाँ पे ये सेकेंड से ये सेकेंड आपका कैंसिल हो जाएगा, बचा क्या आपके पास अब यहाँ पे एक हजार ये बचा हुआ है, ठीक है, एक हजार, और ये किस में है, जूल में है, एक हजार जूल, और यहाँ पे इनटू में छत्तीस सौ यानी तीन हजार छह सौ बचा हुआ है, और सेकेंड से सेकेंड तो पहले ही कैंसिल हमारा हो चुका है। अब एक हजार की मल्टीप्लाई आपको करानी है तीन हजार छह सौ में, यानी एक हजार गुणे छत्तीस सौ जब आप करेंगे तो आपको क्या मिलेगा, मैं ऊपर लिख दे रहा हूँ, नीचे जगह है नहीं, तो आपको क्या मिलेगा, छत्तीस लाख मिलेगा। छत्तीस लिखेंगे, फिर इसके बाद पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच, छत्तीस लाख जूल मिलेगा। जब आप एक हजार की मल्टीप्लाई छत्तीस सौ में कराएंगे और ये आपका जूल में है तो छत्तीस लाख जूल मिलेगा। इसको अब हम क्या करेंगे, पावर के फॉर्म में कन्वर्ट कर लेंगे। तो मैं अब इसको साफ करने जा रहा हूं। हमें क्या मिला था, छत्तीस लाख, तो यहाँ पे पाँच जीरो, एक दो तीन चार पाँच, और ये जूल में मिला हुआ था। अब इसको सॉल्व करेंगे तो मैं पॉइंट ला के यहाँ पे लगा दूंगा। यहाँ पे थ्री के बाद देखिए यहाँ पे मैंने यहाँ पे ये पॉइंट लगाया हुआ है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो क्या लिखेंगे इसको, कितने अंक के बाद लगाया दशमलव मैंने, एक दो तीन चार पाँच छः अंक के बाद। तो हम इसको लिखेंगे three point six into ten raise to the power कितनी हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, और जूल। तो ऐसे आपका आता है एक किलो वाट घंटा बराबर आपका क्या होता है, three point six into ten raise to the power six joule होता है। ऐसे इसको हम सॉल्व करेंगे। देखिए आप चाहे डायरेक्ट लर्न कर सकते हैं या फिर मैंने आपको सॉल्व करके भी बता दिया है। देखिए छत्तीस लाख जूल मिला हुआ था, मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे पॉइंट लगाया, इसको पावर के फॉर्म में कन्वर्ट किया। पॉइंट मैंने यहाँ पे लगाया था कितने अंक के बाद, एक दो तीन चार पाँच छः अंक के बाद लगाया था तो 3.6 लिखा इंटू छः अंक के बाद दशमलव, तो 10 की पावर यहाँ पे 6 हो जाएगी और जूल। तो I hope आपको समझ में आया होगा कैसे ये आपका सॉल्व होता है। तो इसकी प्रैक्टिस कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, और ये आपने क्लास टेंथ में भी पढ़ा होगा। फिर इसके बाद देखिए नेक्स्ट यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे लिखा है एक किलोवाट घंटा, या फिर आप बोल सकते हैं यूनिटों की संख्या। देखिए यूनिटों की संख्या इस टाइप का कई न्यूमेरिकल आपका दिया गया है इस चैप्टर में, जहां पे हमें यूनिटों की संख्या ज्ञात करनी होती है। तो इसके लिए हम फॉर्मूला क्या यूज करेंगे, देखिए लिखा है वोल्ट इंटू एम्पियर इंटू घंटा और अपॉन में वन थाउजेंड, या फिर इसको हम लिखना चाहे क्या लिख सकते हैं, वॉट गुणे घंटा और बटे में आपका क्या हो जाएगा, वन थाउजेंड हो जाएगा। और यही फॉर्मूला आपका मेन फॉर्मूला है यूनिटों की संख्या ज्ञात करने का। यूनिटों की संख्या जब जब हमें ज्ञात करनी होगी तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई करेंगे वॉट गुणे घंटा और बटे में आपका एक हज़ार होगा। इस टाइप का कई न्यूमेरिकल दिया है, मैं सभी न्यूमेरिकल्स आपको सॉल्व करवा दूंगा और लास्ट ईयर तो मैंने पहले भी सॉल्व कराया है, आप चाहें तो चैनल पे जाकर के देख सकते हैं। तो वॉट गुणे घंटा बटे में एक हज़ार आपका हो जाएगा। यहाँ पे इस फॉर्मूले का यूज करेंगे यूनिटों की संख्या ज्ञात करने के लिए। मैं आपको बता दूं, ये जो मैं आपको चैप्टर पढ़ा रहा हूं विद्युत धारा के अनुप्रयोग, इससे पहले दो चैप्टर आपके और दिए गए हैं विद्युत से रिलेटेड, और वो दोनों चैप्टर्स मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिए हैं। आप चैनल पर जाइएगा, 2022 की फिजिक्स की प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, वहां पे आपको सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगे, ठीक है। अब देखिए यहां तक आपको समझ में आ गया। फिर लास्ट में यहां पे लिखा है कि एक मेगावाट घंटा बराबर क्या होता है, ten raise to the power six watt घंटा। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। क्या होता है, ये आपका होता है एक मेगावाट घंटा बराबर दस की घात छः वॉट घंटा। तो आपसे क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा, आपसे पूछ लिया जाएगा कि एक मेगावाट घंटा बराबर होता है, ऑप्शन में आपको ये भी लिखा हुआ मिलेगा दस की घात छः वॉट घंटा। तो ये आपको लर्न होना जरूरी है, याद होना जरूरी है। तो आज की इस वीडियो में जितने भी टॉपिक मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाए हुए हैं, एक एक टॉपिक मैंने आपको डिटेल में बताया हुआ है, आज के आज ही इनको पढ़ लीजिएगा। और अभी भी इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट कंप्लीटली फिनिश नहीं हुआ है, क्योंकि चैप्टर का थ्योरी पार्ट आपका बड़ा है। मैं कोशिश करूंगा अगले पार्ट में यानी नेक्स्ट पार्ट में मैं आप लोगों को इस चैप्टर का थ्योरी पार्ट कंप्लीट करवा दूं, फिर उसके बाद मैं आप लोगों को इस चैप्टर के सभी क्वेश्चन सॉल्व करवा दूंगा, ठीक है। तो अगर आज की इस वीडियो में आपको कोई बात नहीं समझ में आई हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और साथ ही साथ हमारे चैनल Study With Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.